अगर आपको अपने कॉलेज के समय को याद करना है या फिर आपको अपने कॉलेज के समय में ट्रू लव हुआ है तो शायद मैं आप लोगों को ये सीरीज जो है वो रिकमेंडेड कर सकता हूँ। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा college romance season two web series के बारे में, जिसे सोनी लीव पर रिलीज किया गया है। इसका first season free of cost आपको यूट्यूब पर मिल जाएगा। इसके फर्स्ट सीजन को डायरेक्ट किया है सिमरप्रीत सिंह ने और इसके सेकंड सीजन को डायरेक्ट किया है अपूर्व सिंह कार्की ने। हर एक सीजन में पांच पांच एपिसोड है, यानी अगर दोनों सीजन को मिला दें तो केवल दस एपिसोड ही है। और अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं, जब मैंने दो हज़ार अठारह में फर्स्ट सीजन देखा था college romance का, तब मुझे नहीं पता था कि यार इसके सेकंड सीजन भी आएगा। खैर आते आते काफी टाइम लग गया, दो हज़ार इक्कीस में इसका सेकंड सीजन आया, बहुत टाइम लगा दिया। काफी अच्छी सीरीज थी जो मैंने इसको यूट्यूब पर देखा था। तो फर्स्ट सीजन में हमें दिखाया जाता है कि Trippy, करण और नायरा ये तीन दोस्त होते हैं। हाँ, इन तीनों दोस्तों में कमीनीपंती तो होती होती है, लेकिन ये बहुत जिगरी दोस्त हैं, हर सिचुएशन में एक दूसरे के साथ खड़े हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट सीजन में इन तीनों भी इन तीनों दोस्तों के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग दिखाई जाती है, हर एक करेक्टर से हमें अच्छे से इंट्रोड्यूस किया जाता है। और फिर जो एंट्री होती है बग्गे की, भाई साहब इस बंदे की जो एंट्री है, जैसे ही मतलब कि एपिसोड में आता है, ये एपिसोड को अलग ही लेवल पे लेके चला जाता है। अलग ही चार्म है इस इंसान का, इसका बिहेवियर, इसका बात करने का ढंग, जिस ढंग से ये बात करता है अपने दोस्तों के साथ। हाँ बेशक गाली निकालता है, लेकिन तो यार जो इसका बात करने का बयान है, जो इसके डायलॉग है, वही आपका दिल जीत लेंगे। तो नायरा जो है वो बग्गे के साथ रिलेशनशिप में आती है, करण डिम्पल के साथ रिलेशनशिप में आता है और Trippy जो एक रवीना नाम की लड़की है उसके साथ रिलेशनशिप में आता है। ये फर्स्ट सीजन में हमें दिखाया जाता है। एक तरीके से इस दोनों सीजन के अंदर इन तीनों दोस्तों की फ्रेंडशिप और अपनी लाइफ में, मतलब अपनी लाइफ के अपनी जो रिलेशनशिप में हो रही प्रॉब्लम को वो फेस करते हुए हमें दिखाया जाता है। यही एक कहानी है कि कॉलेज में इन तीनों की दोस्ती कैसे चलती है, कैसे कैसे इनके सामने प्रॉब्लम आती है। एक अच्छी बात यह है कि जो इसका सेकंड सीजन स्टार्ट हुआ है, इसमें कोई कहानी को अलग नहीं करके दिखाया गया है, मतलब कंटिन्यू ही रखा गया है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट ये लेके आ गए हैं, कहानी कुछ और ही हो गई है, तीनों दोस्तों के बीच में अलग ही चीजें चलने लगी हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जहां पर फर्स्ट सीजन खत्म होता है वहीं से हम समझ सकते हैं कि इसका सेकंड सीजन की शुरुआत होती है इन तीनों दोस्तों के बीच में। वही तीन दो दो के बीच में रिलेशनशिप चल रहा है, दो कपल्स के बीच में, और Trippy बेचारा फिर से अकेला हो चुका है और वो फिर से एक नई गर्लफ्रेंड ढूंढने के लिए निकल पड़ा है अपने ही कॉलेज में। अब देखो यार दोनों सीजन के अंदर भरपूर गालियां हैं। देखो यार जहां दोस्त होते हैं ऑब्वियसली वहां गाली तो निकलती है। अब मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूं, बट एक्चुअल में रियल में होता है ये सब चीजें। और जो भी ये कहानी दिखाई गई तीनों दोस्तों के बीच में, जो अंडरस्टैंडिंग दिखाई गई, अपनी जो प्रॉब्लम को फेस करते हुए दिखाया गया, इनको बहुत अच्छे से हमारे सामने रखा गया है, बहुत कॉमेडी वे से हमारे सामने रखा गया है। जब भी ये तीनों दोस्त आएंगे आपस में बात करेंगे, इन यार इनको देखते ही हंसी आ जाएगी। और फिर सोने पे सुहागे वाली बात, भाई साहब वो बग्गा नाम का जो करेक्टर है यार, पर्सनली मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया यार वो। और वैसे देखा जाए तो हर एक करेक्टर अपने आप में मस्त है। जैसे Trippy जो है एक तरीके से मतलब मंद बुद्धि कह सकते हो यार, उसे कुछ नहीं पता क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, पगलों वाली हरकतें कर देता है। करण जो फट्टू है और एक ही लड़की के पीछे पड़ा हुआ है। डिम्पल, और डिम्पल की अगर बात करूं तो भाई साहब ये तो साइको साइको नहीं कह सकते, ईगोइस्ट बंदी है पूरी की पूरी, गुस्से में रहती है, हर एक चीज इसको कुछ भी पसंद नहीं है, बस अपनी ही चलाती है। तो अलग ही करेक्टर है, हर एक करेक्टर अपने आप में मत कहना डिफरेंट है। अब मैं बात करूं फर्स्ट सीजन और सेकंड सीजन की कंपेरिजन की, बेशक करूंगा तो सही मैं, क्योंकि फर्स्ट सीजन दो हज़ार अठारह में आया था, ये दो हज़ार इक्कीस में आया, तो मुझे ये देखना था कि यार कितना डिफरेंस आया इन दोनों सीजन्स के बीच में। तो यार ये एक कह सकता हूं कि first season is far better than second season. अब यार कुछ लोग आएंगे कहेंगे यार तुझे नहीं पता कि यार कितना अच्छा काम किया गया है, कितनी अच्छी एक्टिंग की है। मैं वो नहीं कह रहा हूं यार, फर्स्ट सीजन काफी ज्यादा अच्छा लगा मुझे सेकंड सीजन से ऑब्वियसली, क्योंकि उसके अंदर नई कहानी थी, नए करेक्टर थे, एकदम फ्रेश सीजन था वहां पे। लेकिन सेकंड सीजन में ऐसा कुछ भी हमें महसूस नहीं होता है। हाँ ऑब्वियसली कहानी सेम रखी गई, लेकिन उसके अंदर बहुत ज्यादा ह्यूमर डाला जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। काफी सारे एपिसोड आपको लगेंगे कि हाँ यार इनको बेमानी तरीके से इसमें डाला गया, उनकी कोई जरूरत नहीं थी। और फिर से मैं कोई बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं बस कंपेयर कर रहा हूं फर्स्ट सीजन और सेकंड सीजन को। ऐसा नहीं है कि सेकंड सीजन खराब है, सेकंड सीजन काफी अच्छा है, लेकिन as compare to first season वो उतना अच्छा नहीं है। और अब मैं परफॉर्मेंस की बात करूं, दोनों सीजन में सभी कैरेक्टर ने अपनी परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट दी और देखकर जो सेटिस्फेक्शन मिलता है वो यार कमाल का ही। वो जब आप देखोगे तब आप लोगों को खुद पता चल जाएगा। हाँ अगर आप अपने दोस्ती के दिन याद करना चाहते हो तो बेशक आप लोग ये सीरीज देख सकते हो। और सेकंड सीजन में एक नया ये सोच सकते हो कि यार इसकी जब एंडिंग होती है तो एक इमोशनल हमें और कर देती है। फर्स्ट सीजन में ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन सेकंड सीजन में यह इमोशनल हमें करके चली जाती है। मेरी तरफ से फर्स्ट सीजन को मैं देना चाहूंगा nine out of ten star और सेकंड सीजन को मैं देना चाहूंगा seven out of ten star. अगर किसी ने ये सीरीज देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को ये सीरीज कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो जाकर देखो यार, अपने कॉलेज के दिनों को याद करो, अपने रोमांस को याद करो, जो भी आपने जो कॉलेज में किए थे और जो हैं उस वक्त कॉलेज में, अभी फिलहाल जो जी रहे हैं अपनी कॉलेज की लाइफ। अभी फिलहाल कोरोना करके तो शायद उनके कॉलेज नहीं है, बट जब भी वो जी रहे थे कोरोना से पहले, अब आने वाले टाइम में जैसे ही कॉलेज खोलेंगे तो आप इससे रिलेट कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
過去の痛み背負う人の力借りず自分の価値。